अलो गाईज आज फिर एक नए टोपिक के साथ जो कि कई बार कई गाईज कई बच्चों ने मुझे बताया है कि सर इसमें बड़ी प्रॉब्लम होती है तो आज उस प्रॉब्लम को मैं पूरे सॉलूशन के साथ फुल सॉलूशन के साथ उसको ले कर गया हूं कि किस तरह इस उ मॉडल्स में भी सकने का जहां जहां सकना यूज होता है जहां सकना यूज होता है सकता हूं सकता था सके तो उसके लिए किसका यूज होता है केन और कुड का वैसे में मैं मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा इनमें कितना डेफरेंस होता है लेकिन सबसे पहले मैं उस म कड़ी में आज आपके डिये क्या लेकर का हूँ can could का use लेकर का हूँ and can could का use इतना आसान तरीके से बताऊंगा कि आप आंक बंद करके इनका use करने लगो कोई कभी देक्कत नहीं आनेखी तो कैसे करते है Can का use और could का use बेखते रही, last तक देखे, can Σकना माने सखना होता है, और उसका use हम present tense में करते हैं, जैसे वे आसकता है, मैं जा सकता हूँ, तो यह सकना, सकता है, सकती है, सकते हैn present tense में, और इसी can की जो past form होती है, वो होती है could, इसका प्रSonus, past tense में होता है, तो सबसे पहले मैं आपको can का use पढ़ाएं जा रहा हूं कि जिस sentence में यदि को sentence हिंदी में लेका हुआ है और उसमें यदि आपको sentence को पढ़ने के बाद उस subject की कोई योग गता उसकी कोई सामर्थ capacity या कोई allowance हो अनुमती हो या कोई निसेद निसेद मनाई करना किसी को मना करना वो प्रकट हो तो हाँ किसका use होता है can का use होता है किसका यूज होता है, केन का, यूज क्या से होता है? साफ से पहले हम structure देखते हैं, subject लगाते हैं, subject के बाद में फिर हम can लगाते हैं, और एक special बात होती है, जितनी भी models, एक special बात बता रहा हूं, जितनी भी models होती है, यदी sentence active voice में होता है, तो उनके साथ सदयव वर्व की first form आती है ध्यान रखना है तो can के साथ भी कौन सी फॉर्म आएगी first फॉर्म आएगी उसके बाद में object होगा और फिर other words होगे जैसे for example वह कार चला सकती है तो क्या होगा capacity होगी उसकी सामर्थ होगी चमता होगी उसमें capability है इस बात की तो क्या है वह कार चला सकती है c can according to the structure can आया उसके बाद में फिर वर्व चलाना और कार चलाने के लिए किसका यूज होगा drive का second drive और car a car वह कार चला सकती है या हमने एक चीज़ों लिखा इसमें जैसे मनाही निसेद कई बच्चे पूशती है कि सरी निसेद क्या होता है तो देखो मैं कितने बिल्कुल इसको भहती सुछम सबदों में जैसे कि तुम वहां नहीं जा सकती हो हो लिखो या मतलिखो लेकिन सेंस भई आ रा है तुम वहाँ नहीं जा सकते हो तो क्या हो गया ये मनाई हो गई निसेद हो गया तो कैसे बनाएंगे You Can Not Go There तुम वहाँ नहीं जा सकते हो तो ये can का जो यूज है बहुत ही आसान है बहुत ही आसान है, आराना समझ मैं कि कितने आसान तरीके से, कितने सुक्ष में तरीके से मैं आपको यह कैन का प्रियोग बता रहा हूँ, अब खुड का प्रियोग देखते हैं, खुड का प्रियोग कैसे होता है, तो खुड का प्रियोग जो होता है, वो कैन की तरह ही होता है केन की तरह ही हम कुड का प्रियोग करते हैं केन की तरह होता बिलकुल अंतर कितना होता है केन का प्रियोग होता है प्रिजेंट में जो मैंने भी बताया और कुड का का होता है पास्ट में सुरू में भी बता दिया था बस अंतर किस बात का है present और past का समझ भारा है ना present और past का can present में और could past में बर-बर दोहरा रहा हूं इसमें ठीक है अब example जैसे वह भासन दे सकती थी तो क्या बनेगा C could deliver speech लेकिन एक चीज़ में बड़ी special होती है और वह होती क्या है कि जो can का,कुड का यूज जो होता है कुड का जो pre-yog होता है समझने वाली बात है कुड का प्रियो वर्तमान काल में कौन से काल में? वर्तमान काल बोले तो present tense कौन सा tense? present tense मैं निवेदन करने कि लिए भी होता है किसके लिए होता है निवेधन कोई प्रार्थना करने के लिए निवेधन करने के लिए भी होता है फॉर एक्जाम्पल क्या मैं तुम्हारा पैन ले सकता हूँ इस पेसल युज़ है अब आपके मुनमें एक प्रस्णुम्हारा लेकिन जब कोई प्रजेंट एंसर और उसमां आपके से कोई निवेधन करने हैं रिक्वेस्ट करने है तो इसके लिए किसका युज़ होगा कोड का कैसे कोड लागा देंगे शुरू में कोड आई टेक यौ पैन क्या मैं तुम्हारा पैन ले सकता हूँ तो यह special use हुआ कोड का तो दोस्तो मुझे लगता है कि आपने कैन और कोड का यह प्रियोग समझा होगा और यदि कोई और अन्य मॉडल्स के आपके कोई डिमांड है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं थैंक्स पर वस्थिंग वीडियो तिल एंट